जय श्री राम दोस्तों, कैसे आप लोग? उम्मीद करता आप सभी लोग बढ़िया होंगे। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक Live Sound Setup के कनेक्शंस के बारे में कि दोस्तों आपको कनेक्शंस कैसे करने चाहिए एम्पलीफायर से टॉप में और दोस्तों एम्पलीफायर से मिक्सर में। आप लोग नहीं जानते हैं और गलत कनेक्शंस करते हैं, इसीलिए दोस्तों आपकी क्वालिटी अच्छी नहीं आती है या कोई आगे दिक्कत हो जाती है, एम्पलीफायर में प्रॉब्लम हो जाती है, स्पीकर जल जाता है। आप लोग कनेक्शंस नहीं सही करते हैं, इसीलिए दोस्तों आपके स्पीकर जल जाते हैं, एम्पलीफायर डैमेज हो जाती है। इसीलिए दोस्तों मैं आपको यहाँ पे एक Live Sound Setup के कनेक्शंस के बारे में बताऊंगा, जिसमें हमारे छः टॉप रहेंगे, चार एम्पलीफायर्स रहेंगे और एक मिक्सर रहेगा, स्टेबलाइज़र रहेगा। तो दोस्तों यहाँ पे इतने की हम कनेक्शंस के बारे में बताएंगे और क्रॉसओवर में इसमें ऐड नहीं कर रहा हूँ। अगर आपको क्रॉसओवर के साथ कनेक्शन चाहिए तो दोस्तों आप लोग कमेंट कीजिए, मैं उस पर भी वीडियो बना दूंगा। तो दोस्तों यहाँ पे एक Live Sound Setup के कनेक्शंस के बारे में बात करने वाले हैं। तो दोस्तों वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, वीडियो को पूरा ज़रूर देखना, तभी आप लोग कनेक्शन सही सीख पाएंगे, तभी आप एक अच्छे ऑपरेटर बन पाएंगे। तो दोस्तों वीडियो को पूरा ज़रूर देखना, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों हम बात करेंगे छः टॉप और चार एम्पलीफायर और एक मिक्सर के कनेक्शंस के बारे में। तो दोस्तों पहले आपको बता देता हूँ, यहाँ पे मैंने चार एम्पलीफायर यूज़ की हैं। एम्पलीफायर और टॉप के वार्ड्स की हम मैचिंग नहीं करेंगे, केवल आपको कनेक्शंस ही बताएंगे। एम्पलीफायर अपने मुताबिक लगाना, मतलब टॉप के मुताबिक लगाना, कितने वार्ड्स के हमारे स्पीकर इस टॉप के अंदर पड़े हैं उतने ही वार्ड्स की आप लोग एम्पलीफायर यूज़ करना। बाकी मैं कनेक्शंस आपको यहाँ पे बताने वाला हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे हमारी चार एम्पलीफायर हैं और छः हमारे टॉप हैं। दो हमारे दोस्तों पंद्रह इंच के टॉप हैं और दोस्तों चार बारह इंच के टॉप हैं। ठीक है, इस तरह का एक सेटअप है। और दोस्तों एक हमारा मिक्सर है। मिक्सर आप कोई भी यूज़ कर सकते हैं, एम्पलीफायर भी कोई भी यूज़ कर सकते हैं, टॉप के अंदर स्पीकर आप कोई भी यूज़ कर सकते हैं। मतलब दोस्तों केवल आपको यहाँ पे कनेक्शंस के बारे में बताऊंगा, कनेक्शंस आपको सही करना है, बाकी आप लोग अपने एम्पलीफायर के मुताबिक स्पीकर लगाना, मिक्सर आपको जो पसंद हो वो आप लगा सकते हैं Live Sound Setup में। बाकी दोस्तों मैं यहाँ पे आपको बता रहा हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे चार हमारी एम्पलीफायर्स हैं, छः टॉप हैं, जो कि दो हमारे पंद्रह इंच के टॉप हैं और दोस्तों चार हमारे बारह इंच के टॉप हैं, एक मिक्सर है। यहाँ पे दोस्तों मैंने चार जो एम्पलीफायर ली हैं, एक एम्पलीफायर पे हम चलाएंगे अपने दो पंद्रह इंचिस और दोस्तों दूसरी एम्पलीफायर पे हम चलाएंगे दो बारह इंचिस और तीसरी एम्पलीफायर पे हम चलाएंगे अपने दो और बारह इंचिस। तो दोस्तों यहाँ पे हमारे छः टॉप चल जाएंगे तीन एम्पलीफायर पे, बची एक एम्पलीफायर, वो दोस्तों हमारी ढाई सौ वाट की एम्पलीफायर रहेगी। दो हॉर्न के लिए वापसी के लिए हम यूज़ करने वाले हैं, उसका भी आपको इसी में चारों एम्पलीफायर का कनेक्शंस बताने वाला हूँ। इससे पहले दोस्तों आपको बता देता हूँ कि एम्पलीफायर से टॉप में कैसे कनेक्शंस करने हैं। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों एक एक करके आपको बताता हूँ। तो दोस्तों एक ये हमारी एम्पलीफायर है जो कि एक हज़ार वाट्स की है, स्ट्रेंजर ब्रांड की। मैं यहाँ पे एग्जांपल के तौर पे ले रहा हूँ। इसमें दोस्तों कॉमन का ऑप्शन दिया गया है, एक ओम का ऑप्शन दिया गया है, दो ओम का ऑप्शन दिया गया है और फोर ओम का ऑप्शन दिया गया है। ठीक है, मतलब चार ओम का ऑप्शन दिया गया है। यहाँ पे हमारे दो पंद्रह इंचज़ के टॉप हैं, हम इस पे अपने मान लिए एम्पलीफायर चला रहे हैं। ठीक है, दो हमारे पंद्रह इंचज़ हैं, दो जो हमारे पंद्रह इंचज़ के टॉप हैं उसका प्लस का प्लस में कर देना है टॉप से टॉप में, और ब्लैक का ब्लैक में कनेक्ट कर देना है टॉप से टॉप में। फिर आपके दो वायर बचेंगे। ठीक है, वो दोस्तों दो वायर आपको एक एम्पलीफायर के बैक पैनल में लगा देना है ब्लैक वाला कॉमन में। ठीक है, और दोस्तों हमारा जो बचा रेड वाला टॉप का वो दोस्तों आपको टू ओम में लगा देना है। तो दोस्तों यहाँ पे हमारे पंद्रह इंच के टॉप इस एम्पलीफायर से कनेक्ट हो जाएंगे। आगे आपको बताऊंगा कि दोस्तों मिक्सर से आपको एम्पलीफायर से कैसे कनेक्ट करना है। पहले आपको बता देता हूं कि एम्पलीफायर से टॉप में आपको कैसे कनेक्शंस करना है। तो दोस्तों यहाँ पे हमारे पंद्रह इंचज़ के टॉप कनेक्ट हो चुके हैं एम्पलीफायर से। और दोस्तों अब बात कर लेते हैं कि बारह इंचज़ के टॉप के कनेक्शंस आपको कैसे करने हैं एम्पलीफायर से। दोस्तों कुछ इसी तरह सेम कनेक्शंस हमारे बारह इंचज़ टॉप में भी होगा। ठीक है, आपको तीनों एम्पलीफायर में, मतलब एक हमारे पंद्रह इंचज़ के लिए एम्पलीफायर हो गई, दूसरी बारह इंचज़ के लिए और दूसरी बारह इंचज़ के लिए कनेक्शंस आपको सेम ऐसे ही करने हैं तीनों एम्पलीफायर से छः टॉपों में। ठीक है, आप लोग समझ गए होंगे क्या मैं कहना चाह रहा हूँ। इसी तरह से आपको कनेक्शंस करने हैं। टॉप का दोस्तों टॉप से पहले कनेक्शंस कर लेना है, फिर दो जो वायर बचेंगे वो आपको कॉमन में और टू ओम में लगा देना है। ठीक है, चाहे वो हमारी P V T five zero one model की एम्पलीफायर हो, चाहे दोस्तों हमारी P V T one thousand amplifier हो। ठीक है, आपको कॉमन में लगाना है और दोस्तों टू ओम में लगा देना है। इसी तरह से आपको तीनों एम्पलीफायर से कनेक्ट कर देने हैं आप अपने छः टॉप। ठीक है, इसी तरह से आपको बिल्कुल सेम कनेक्शंस करने हैं एम्पलीफायर से टॉप में, चाहे वो बन चाहे वो हमारे पंद्रह इंच के टॉप हों, चाहे बारह इंच के टॉप हों। तो दोस्तों कुछ आपको इस प्रकार से तीनों एम्पलीफायर से टॉप कनेक्ट कर लेना है अपने छः टॉप। अब बात कर लेते हैं कि जो हमारी चौथी एम्पलीफायर है ढाई सौ वाट्स की या सवा सौ वाट्स की, आपके पास जो भी एम्पलीफायर हो उसमें आपको दो हॉर्न कैसे कनेक्ट करना है। दोस्तों हमारे हॉर्न दो प्रकार के आते हैं।
एक दोस्तों हमारा एलएमटी आता है और दोस्तों एक हमारा ओम वाला आता है। मैं यहाँ पे ओम के बारे में आपको बता देता हूँ। तो दोस्तों ये है हमारी एम्पलीफायर का बैक पैनल। हॉर्न के दोस्तों कनेक्शंस आपको कुछ इस प्रकार से करना है, प्लस का प्लस में, माइनस का माइनस में, और दोस्तों जो हमारा प्लस वाला बचा वो दोस्तों आपको लगा देना है आखिरी में एटोम में, जो कि हमारे एम्पलीफायर में है, और दूसरा जो ब्लैक वाला बचा वो दोस्तों आपको कॉमन में लगा देना है। तो दोस्तों आपको कुछ इस प्रकार से हॉर्न कनेक्ट कर लेना है। दोस्तों यहाँ पे हमारे एम्पलीफायर से टॉप भी कनेक्ट हो चुके हैं, हॉर्न भी कनेक्ट हो चुके हैं। अब बात कर लेते हैं कि एम्पलीफायर से आप लोग मिक्सर में कैसे कनेक्शंस करने हैं। आप लोग बहुत ही ध्यान से दोस्तों देखना, मैं आपको कैसे कनेक्शंस बताने वाला हूँ, फिर उसी तरह से आप लोग कनेक्शंस कीजिएगा। तो दोस्तों यहाँ पे हमारी चारों एम्पलीफायर का बैक पैनल है, आप लोग देख सकते हैं। और यहाँ पे मैंने एक मिक्सर यूज़ किया है। मिक्सर आप किसी भी ब्रांड का ले सकते हैं। मैंने यहाँ पे स्ट्रेंजर ब्रांड का मिक्सर यहाँ पे एग्जाम्पल के तौर पे आपको दिखाया है। तो दोस्तों ये है हमारा मिक्सर और ये है चार एम्पलीफायर का बैक पैनल। तो दोस्तों पहले आपको बैक पैनल में जाना है एम्पलीफायर के। यहाँ पे दोस्तों आप लोग देख सकते हैं जिसमें हम अपने पंद्रह इंच स्टॉप चला रहे हैं, उसमें दोस्तों आपको तीन ऑप्शन देखने को मिलता है। एक लाइन आउट का ऑप्शन देखने को मिलता है, दूसरा ए you x का, और दोस्तों तीसरा हमें माइक का ऑप्शन देखने को मिलता है। इसमें दोस्तों लाइन इन का ऑप्शन नहीं दिया गया है। यहाँ पे दोस्तों आपको मोनोजेक कहाँ पे लगानी है, आपको दोस्तों ए you x जो बीच वाला है पोल, उसमें आपको एक अपनी मोनोजेक कनेक्ट कर देनी है। फ्रंट लुक में आपको ए you x का वॉल्यूम देखने को मिलता है, आप उसको बढ़ाना है तब आपका चालू हो जाएगा एम्पलीफायर, ठीक है। तो दोस्तों आपको ए you x में कनेक्ट करना, और दोस्तों अब आपको आ जाना है मिक्सर में। मिक्सर में दोस्तों आपको आउटपुट का सेक्शन देखने को मिलता है। दोस्तों आपको यहाँ पे लेफ्ट और राइट चार ऑप्शन देखने को मिलते हैं, लेफ्ट में दो और राइट में दो। तो दोस्तों आपको एम्पलीफायर से ए you x में कनेक्ट करना है, वहाँ से उठा के लाना है अपनी वायर मोनो वाली जैक, वो आपको लेफ्ट में लगा देनी है आउटपुट सेक्शन में, ठीक है। यहाँ पे आपका एक एम्पलीफायर कनेक्ट हो जाएगा। अब बात कर लेते हैं दूसरे एम्पलीफायर की। तो दोस्तों दूसरे एम्पलीफायर में आपको line in and line out का ऑप्शन देखने को मिलता है। यहाँ पे आपको अपनी मोनोजेक लाइन इन में लगा देना है और फिर आपको आ जाना है मिक्सर में। मिक्सर में आपको राइट ऑप्शन जो देखने को मिल रहा है उसमें आपको राइट में एक अपनी मोनोजेक कनेक्ट कर देनी है एम्पलीफायर मतलब। तो दोस्तों यहाँ पे आपकी दो एम्पलीफायर कनेक्ट हो चुकी हैं। अब बात कर लेते हैं तीसरे एम्पलीफायर की।
और दोस्तों तीसरी एम्पलीफायर में भी आपको कुछ इसी तरह से कनेक्शंस करना है। आपको line in and line out का ऑप्शन देखने को मिलता है। आपको लाइन इन में कनेक्ट करना है और मिक्सर में आ जाना है। मिक्सर में आपको राइट इधर आपको जेक अपनी लगा देनी है। तो दोस्तों यहाँ पे तीन एम्पलीफायर कनेक्ट हो चुकी हैं। अब बात कर लेते हैं चौथी एम्पलीफायर की जिस पे आप हॉर्न चला रहे हैं। तो दोस्तों चौथी एम्पलीफायर में आपको एम्पलीफायर के बैक पैनल में लाइन इन का ऑप्शन देखने को मिलता है और ए you x का ऑप्शन भी देखने को मिलता है। अगर आपको अच्छी क्वालिटी चाहिए तो दोस्तों आपको ए you x में लगा देना है, अपनी इनपुट कर देना है, ऐसे समझ सकते हैं। ए you x पूरा इनपुट का ही काम करता है। तो दोस्तों आपको लाइन इन में ना लगा के आप लोग लाइन ए you x में लगा देना है। ए you x में आप चाहे वन में लगा देना है, चाहे टू में लगा देना है, आप किसी में भी लगा सकते हैं। तो दोस्तों आपको यहाँ पे कनेक्ट कर देना है ए you x one में। फिर आपको आ जाते हैं मिक्सर में। मिक्सर में आपको लेफ़्ट जिधर हम पंद्रह इंच का अपना जैक लगाए हैं उसमें आपको वहाँ पे कनेक्ट कर देना है लेफ़्ट में। तो दोस्तों यहाँ पे आपका हॉर्न वाला एम्पलीफायर भी कनेक्ट हो जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पे टोटल हमारी चारों एम्पलीफायर मिक्सर से कनेक्ट हो चुकी हैं। और दोस्तों स्पीकर मैंने आपको पहले ही बता दिया था कि एम्पलीफायर से कैसे कनेक्ट करने हैं। तो दोस्तों यहाँ पे फुल कनेक्शंस हो चुके हैं। आपको अपने एम्पलीफायर के वॉल्यूम्स बढ़ा देना है, मिक्सर और एम्पलीफायर के सभी वायर आपको स्टेबलाइज़र में कनेक्ट कर देना है एसी वाला। फिर आप लोग बजाने के लिए सेटअप आपका तैयार हो जाएगा। तो दोस्तों कुछ आप इस तरह से कनेक्शंस कर सकते हैं Live Sound Setup में, जिसमें मैंने बताया चार एम्पलीफायर हैं, छः टॉप हैं और दोस्तों दो हॉर्न हैं। आप लोग इस तरह से कनेक्शंस कर सकते हैं, जो कि ये सबसे सही कनेक्शंस मैंने आपको बताए हैं। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर दोस्तों वीडियो पसंद है तो दोस्तों वीडियो को लाइक करें एंड ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें अपने दोस्तों के साथ। आपके दोस्तों को भी पता लगे कि दोस्तों Live Sound Setup में कैसे कनेक्शंस किए जाते हैं। तो दोस्तों वीडियो को शेयर ज़रूर करना और दोस्तों अगर चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। दोस्तों मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, टाटा, टेक you, bye.